परमेशर के साथ संगती मनाने के लिए एक अच्छा अवसर परमेशर खोला इसलिए मैं परमेशर को धेनेवा देता हूँ पिछले दिनों में परमेशर के वचन से हम लोग कलीशिया के बारे में पढ़ रहे थे तो बाइबल में खेती के बारे में कैसे बताए गया है उन चीजों के बारे में हम लोग दे रहे थे देख रहे थे तो कला हम लोग याद कर रहे थे नूह के बारे में का और के इन के बारे में वो लोग खेती करने वाले थे और वो अपना जीवन की जाओ के लिए खेती करके वो लो क्या करते हैं कुछ ना कुछ है अपने जीवन की परिश्रम के लिए वो लो करते हुए देखते थे मगर उनका जीवन का अनुभाव परमेश्वर से अलग हुआ हिस्साओं को हमने देखा आज भी देखेंगे खेती खेतियों के बार में क्या कहा जाता है बाइबल में स 2nd Chronicles 26 chapter 10 2nd Chronicles chapter 26 verse 10 praise you Jesus thank you Lord 26 this 2nd Chronicles chapter 26 verse 10 no no this no this nine and ten yes और शर्फपना के मोर्त भूमड बनवा कर दूर किये उसके पास गहुट से जन्डल में और नीचे के देश और चौरण देश में किमड़ बनवाए और बहुट से होज कुगवाए और पहारों पर और परमेर में उनके किसान और दाज्टी वारिया के मालिक है वहां पर देख सकते हैं उजिया राजा के बारे में बताए गया है उजिया राजा राजा बनने के बाद नहीं तो उजिया राजा को जीवन में राजा बनकर वो उन्नती पाने के बाद उसके जीवन में वो किया हुआ कुछ कामों के बारे में बताए गया है उसकी नवी व बनाने के बाद उसने क्या किया उची टावस बनाएं टावस बनाने के बाद उसने क्या किया मरुभूमी के प्रदेशों में उसने क्या क्या कुवा खोदा कुवा खोदने के बाद उसने क्या किया अनेक जीव जनतुओं को रखा जीव जनतुओं को रखना ही का उतना ही नही पहाडों पर जंगलों में जंगलों में जंगलों में जो चीज मनुस्य जो जगह को मनुस्य क्या करने करते हैं उन जगाओं को क्या किया उसी यह राजा ने हासिल किया जंगल किसी को नहीं चाहिए हलो मेरे साथ में हो जंगल में कोई जाके कभी भी वो जगा को निवासियों की नहीं बनाता और पहाडों को पहाडों के बीचली एरिया में हो कोई वो ऐसा एरिया नहीं लेता मगर उजिया राजा ने क्या किया ऐसी जगाओं को चुन कर उसने क्या किया जो जो चीज शहरों में हो सकती है उसी चीज को उसने क्या किया जंगली हिसाओं में पत्थरी वाली जगाओं में नहीं तो पाहडी वालो हिसाओं में उसने क्या क्या उपजाना शुरू किया उगवाना शुरू किया वो है उसका परिश्रम हलो ऐसी जगा जो कोई भी जाने के लिए पसंद नहीं करता ऐसी जगा जो किसी को भी जरूरत नहीं है वो ऐसी जगा को उसिया ने क्या किया पसंद किया चुन लिया और वो क्या किया वो क्या करने लगा इसराइलियों के उन्नती के लिए ने तो इसराइलियों के सम्रदी के लिए ने तो इसराइलियों की जरूरत के लिए वो क्या करने लगा काम में लगने लगा इसलिए उसिया का नामकार्थ क्या है परमेश्वर मेरा शक्ती हलो अगर परमेश्वर उसका हमारा शक्ति है जो जगा मनुश्य को जरूरी है ही नहीं उन जगाओं में जाकर कुछ न कुछ फल पूर्णता हम ला सकते हैं इसलिए वो क्या करना शुरू किया उसकी 26 की 9 10 में हम लोग देख सकते हैं उसने टावर बनाया हलो टावर कही के मेरे साथ में हो टावर काई के लिए हलो टावर टावर की मतलब क्या उची इमारत ने तो थोड़ी उची जगा तो जो की देख सके की उसकी खेतिवाडी ने तो उसकी चीजों की समरक्षना के लिए ने तो उसकी चीजों की सेक्यूरिटी के लिए वो क्या किया एक टावर क मेरे साथ में हो अगर टावर नहीं है तो आज का टेलीफॉन सिस्टम काम नहीं करेगा उन जमानों में टावर की जरुरत क्या थी उन जमानों में टावर की जरुरत क्यों थी इसके लिए कि ताकि खेती बाड़ी को लोग न क्या करते थे चुरा के ले जाते थे उठा के ले ज जाते थे इसलिए उसने क्या किया वो कुछ बनाने से पहले सेक्यूरिटी सिस्टम को वो बिल्डब किया खेती बाड़ी करना बहुत अच्छी बात है मगर खेती बाड़ी करने से पहले सेक्यूरिटी सिस्टम बेस्ट रहना चाहिए अलो इसलिए आज हमारे जीवन में हमें भी सोचना चाहिए हम कलीशिया के योग सोभागे में आये हैं कलीशिया को खेती के नाम के प्रयोग किया गया है उसका आर्थ खेल क्लीशिया को क्या करना चाहिए परमेश्वर की सेक्यूरिटी के सिस्टम के अंदर उसको सेक्यूर करके रखना जरूरी है अनिवार यह है नह हमें एक चीज मालम करना चाहिए उजिया से हमें सीखना चाहिए वो खेती बाड़ी करने से पहले उसने क्या किया टावर बनाया फिर क्या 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 क् इसलिए पानी पवित्रात्मा को बताता है पवित्रात्मा की जरुरत काई के लिए है ताकि हमें क्या करने के लिए हर समय सिंचन देने के लिए अलो उसके बाद उसने क्या किया जानवरों को वहां पे रखा और उसके बाद उसने क्या क्या खेती बाड़ी किया है ना और आखरी में लिखा क्या गया है खेती बाड़ी करके वो क्या किया द्राख्य लताएं लगाया और पाहाडी पाहाडी जगाओं को उसने क्या किया प्लेइन जगा बनाया उसका परिस्रम देखो एक खेती के लिए एक जमीन को अच्छा बनाने के लिए उजिया राजा कितना परिस्रम कर रहा है कब किया जब उसके जीवन में उन्नती हुआ इसलिए मेरे बोलने का मतलब है जीवन की हर उन्नती के परिस्तिती में हम परमेश्वर के कलीसिया के लिए कुछ ना कुछ करना ज जरूरी है और अनिवारी है वो उजिया हमें सिखाता है उजिया का परिश्रम थोड़ा देखो पत्तरी यहाँ पानी नहीं मिलता जहां कोई लोग निवास नहीं करते वैसी जगाओं को चुनकर वो क्या किया उप जाओ रीती से बनाया नहीं तो उपयोग शाली रीती से बना तो परमेशर की वच्चन हमारे अंदर आने के करण नहीं तो सुसमाचार हमारे निकट आने के करण नहीं तो परमेशर के प्रेम हमारे निकट आने के करण नहीं तो परमेशर के सेवक गन हमारे निकट आने के करण बविशक बगता हैं हमारे निकट आकर बाते करने के करण क इसलिए उजिया से हमेश सीखने की एकी चीज है कि अपनी उन्नती होते हैं वक्त आपनी चीजों का गुरुत्व देखते हैं वक्त भी शारीरिक चीजों का भी गुरुत्व हमें देखना जरूरी है इसलिए उसिया ऐसे करने के दुआरा क्या हुआ जानता हो इसराइलियों को और यहुदियों को क्या हुआ फाइदा हुआ इसलिए मेरे बोलने का मतलब कलीसिया सबकी फाइदा के लिए होना चाहिए कलीसिया किसकी फाइदा के विश्वासियों का फाइदा के लिए नहीं अन्य जाती के लोगों के लिए भी फाइदा मन्द होना चाहिए अगर खेत में कुछ उगवाते हैं कुछ बीजबोते हैं कुछ फल आता है वो खाली हमारे लिए ही काम नहीं करता दूसरे लोगों को भी कामडा एक बनता है इसलिए उजिया से हमें सीखने दाएक एक चीज़ है कि उजिया अपने देश की उन्नती के लिए कैसी जगाओं को भी अच्छी जगा बनाने के हिस्सा उसके जीवन में वह परिश्रम करके निकाल पाया है वह हमारे जीवन में भी आमें जरूरत वाली हिस्सा है अभी यरम्या का किताब उसकी 31 का 24 जरम माया जरम माया चाप्टर 31 वर्स ट्वेंटी फॉर कि यहुदा के सब नगरों के लोग और चिस्तान और चर्वा पर उसकी सब्सक्राइब कहां के लोग यहुदा और सब नगरों के लोग हां एक और बार एक और बार पढ़ते हैं त승 सबी करते हैं यहुदियों के पारे में कुछ बता रहें तो वो लोग क्या कर रहे है उसकी 24 वा वचल मेंशा बताएगा है यहुदिया के लोग क्या करने लगे मिल जुल कर रहे हो लो क्या करने करें खेती बाड़ी शुरुवात किये है हलो कि उसके ट्वेंटी फाइव वह उस दुवाटा के सवाल ना होगी जो मैंने उसके पुर्खाव से इस समय बाती थी जब में इसका हाथ पकड़ से निस्टर देश में गुजाल लाया देखो ना वहां पर उनकी शांती की माहौल देखो उनकी मिलाव की में एक ता एक ता कई एक सभागेता वहां देख सकते हैं वो लोग दूसरे वो लोग दूसरे देशों में भी वो यहूदिया में वो लो क्या करते थे निवास करते वक्त भी मिल जुलकर शांती के द्वारा अपने काम पे मकसदी बनकर काम करते थे वो लोग वहाँ पे क्या काम करते थे खेती बाड़ी और पसुओं को देखना हलो किसलिए यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं वो खेती बाड़ी करने का उदेश क्या है ताकि उनके जीवन के उपजाओ के लिए नहीं तो जीवन की उन्नेती के लिए वो अपने काम कभी नहीं चोड़ते हलो हमें अपने जीवन की उपजाओ के लिए काम करना चाहिए उसके साथ परमेश्वर की कलीसिया का भी क्या करना चाहिए खेती बड़ी करना चाहिए फरमेशर के कलीसिया के अंदर भी शांती की माहूल, मिलावट की माहूल, एकता की माहूल हलो, मेरे साथ में हो इसलिए यहां पर बताए गया वचन में देख सकते हैं यरम्या कहता क्या है यरम्या यह चीज है, यहुदियों को कहता है उसकी 24 वचन में तुमारे जीवन में उन्नती की जरूर रहता है तो क्या करना चाहिए, मन फिराओ के साथ वापस आओ परमेशर के निकट वापस आओ, तो परमेशर तुम्हें क्या करेगा सब कुछ सवभागयताओं को वापस दिलवा सकता है हलो उसकी 24 वचन में पढ़ते हैं तो परमेशर उनको क्या बलते देखो परमेशर के निकट आने के लिए और परमेशर के निकट से क्या सवभागयता को आनुभव करने के लिए परमेशर क्या कर रहे है इसराइलियों का परमेशर बोल रहे है इसलिए हमारे जीवन में मिला यूनिटी के लिए मिलकर रहने के लिए शांती की माहौल बरतवाने के लिए हमें परमेशर के साथ रिस्ता जोड़ना जरूरी है जो व्यक्ति परमेशर के साथ रिस्ता जोड़ता है हर काम में वो फलदाएक बनेगा वोई चीज यहां पर बताए गया है युहुदा के लोग अन्य जाती के लोगों के साथ वो लोग क्या कर रहे थे मिलनता के साथ खेती बाड़ी करके उन्नती करके आत्मिक चीज़ों का भी वो लोग गुरुत्व लेते थे अपना काम भी करो उसके साथ तुम्हारा आत्मिक जीवन को भी उन्नती में लेके आओ वोई चीज यहां पर बता रहा है अनेक लोग आत्मिक चीज़ में कमती होकर शारीरिक चीज़ों में उन्नती पाने की कोशिश करते हैं बहुत सारे लोग क्लीसिय के अंदर आते क्यों है ताकि परमेशर से फाइदा लेने के लिए नहीं तुम्हारा भी फाइदा होना चाहिए तुम्हारा आत्मिक जीवन की भी उन्नती होनी जरूरी है इसलिए वहां के पताए गया क्या है परमेशर के निकट से ज्यान परिपूर्णता बुद्धी सामर्थ शांती मिलनता ये सब हमें मिल सकता है और अपने उपजाओं में भी हमें कामदायक बन सकता है हमारे खेती बाड़ी में भी वह हमें लाबदायक बन सकता है हलो इसलिए उसके पचीसमा वचन में बताये गया है जो कोई तब ट्वेंटिफाइव देखा ना उदास लोगों का परान को क्या कर दिया है भर दिया है खेती बाड़ी में कुछ लाब हुआ नहीं हुआ नो प्रॉब्लम मगर तेरे परान को क्या करने वाला तृप्त करने वाला परमेश्वर ना से नस्ट होने से भी कोई लेंदे नहीं मगर तेरे प्रान को तेरे आत्मा को क्या करने वाला तृप्त करने वाला परमेशर वोई चीज यहुदियों को परमेशर बोल रहा है तुम क्या कर रहा है खेती बाड़ी कर रहे हो उसमें नश्ट भी हो सकता है लाब भी हो सकता है मगर तेरे आत्मिक जीवन में लाब नश्ट नहीं हो सकता आत्मिकता में लाब नश्ट नहीं हो सकता आत्मिकता में हर दम लाब ही होना चाहिए नश्ट वाला हिस्सा को हमें लाने की कोशिश ही नहीं करना चाहिए नाब खोलने के कारण, वो लोग किसी के साथ शांती की माहों नहीं रख सकते, किसी के साथ मिलने ही सकते, इसलिए यहां पर पताए गया है, यहूदा, यहूदा की नाम की अर्थ क्या है, तुति करने वाला, परमेश्वर की महिमा करने वाला, परमेश्वर की घोशना करने वा आए अलो अभी उसी एरेमिया का किताब उसके 51 का 23 अगर पढ़ते हैं तो उदर देख सकते हैं 51 का 23 हाँ 51 का 23 हाँ 51 का 23 अगर हम आत्मिक दोर पर परमेश्वर के साथ नहीं है जो कुछ भी हमारा है उनको परमेश्वर क्या कर सकते हैं स्प्लिट आउट कर सकते हैं 56 कर सकते हैं वहीं लिखा है ना है कि स्मैश कर सकते हैं अलो शैटर स्मैश क्या क्या कि तेरे उप जाओ तेरे भेड़ बक्री तेरे गवर्णर्स तेरे कमेंडर्स साथ को मैं चित्तर वित्तर कर दूंगा अलो मेरे साथ में हो मेरे साथ में हो परमेश्वर क्या कर सकते हैं हर चीज़ को छित्तर वित्तर कर सकते हैं अगर हम अगर हम परमेश्वर के साथ नहीं है इसलिए एक चीज हमें मालूम करना चाहिए परमेश्वर हर जगा विराजमन परमेश्वर है परमेश्वर हमारा क्या है स्रिष्टी करता है परमेश्वर ने हमें क्या किया है डिजाइन किया हुआ व्यक्ति है हलो वो आत्मिक चीजों के लिए भी शारीरिक चीजों के लिए भी इसलिए हमारा जीवन बहुत अधिक गुरुत्व आत्मिक चीजों के लिए होना चाहिए शारीरिक चीजों के लिए नहीं जितने एक्षारीरिक चीजों के लिए हम लोग गुरुत्व देते हैं उससे भी अधिक हमें क्या करना चाहिए आत्मिक चीजों के लिए गुरुत्व देना जरूरी चाहिए आत्मिकता में क्या नहीं गरीबी नहीं होना चाहिए मेरे साथ में हो इसलिए परमेशर ने क्या किया इसराइलियों को और यहुदा के लोगों को क्या किया परमेशर की कृपा दे कर उनको बचाया उनको उधारी दिया मगर वो अपने जीवन में सठीक से जीवन जापन ना करने पर नहीं तो आत्मिकता में ना रुकने के करण पर्मेशर उनको क्या कर दिये, बहुत परिष्टितियों में छित्तर वित्तर कर दिये, उनके विरुद बहुत सारे युध्ध हुआ, उनके विरुद क्या कि बहुत सारे राजा लोग खड़े हो गए, आया न, इसलिए यहां बता गया है कि देखो उसका पहला वचन लेगा ना क्यूंकि यह लोग क्या कर रहे थे इस्राइलियों को यहुद्यों को क्या करने सताने की कोशिश कर रहे थे इसलिए परमेशर क्या कर रहे है शत्रुवों को परमेशर चित्तर वितर कर रहे है यह भविश्यवाणी के हिसाब से कौन यह रम्या बता रहा है किन को इस्राइलियों को इसी का अच्छी तरीके से मालूम करने के लिए एसेया का किताब उसकी 44 28 जो कुछनु के विशे में कहता है वह तेरा वह मेरा रहा है और इस्टापूरी करेंगा हाँ ज़िए के विशे कहता है वह बताई जाए जाए गी और मंजिर के विशे तेरी नियू डाली जाए गी देखा ना इस्राइलियों को चुटकारी चुटकारा दिल्वाने के लिए विजाति एक राजा कौन उसका नाम क्या है कि साइरस हलो क्यों उठाए क्योंकि लोग परमेश्वर के निकट आत्मिकता का अन्वेशन करना शुरू किये इसलिए वहां पर है उसका 28 में क्या बताए गया है कि अंजपना मंदिर बनाना शुरू किए वह लोग क्या किए सब कुछ का पुलिंस ठापना करना शुरू किए आत्मिक तोर को गृत्तु देना शुरू किये इसलिए परमेश्वर क्या किए उनकी जो चीज हमें मालूम करना चाहिए जो राजी उनका नश्ट हो गया था उसी राजी को परमेशर फिर से स्थापना कर रहे हैं जो मंदीर उनका विनश्ट हो गया था उसी चीज़ को परमेशर स्थापना कर रहे हैं इसलिए एक चीज़ हमें मालूम करना चाहिए परमेशर की खेती बाड़ी को परमेशर की कलीसि अका आत्मी कता की और से नस्ट नाज हो जाओ अगर नस्ट हो गए हो तो आज मनफिराओं के साथ वापस अगर आ गए तो परमेशर क्या कर सकते हैं विजाती राजाओं को खड़ा करके तुमारी आत्मी कता को फिर से खड़ा कर सकते हैं लो आराधनों को फिर से वापस परमेशर दे सकते हैं हमारी मंदिर को परमेशर फिर से स्थापना कर सकते हैं हमारी फाउंडेशन को फिर से परमेशर क्या कर सकते हैं मजबूत बना सकते हैं इसलिए 45 का एक में क्या बता है देखो 45 का एक है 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 उसके दाइने हाथ को इसलिए ठाम लिया है क्योंकि ताम में जातियों को दबा दू और राजाओं की कमय धिली कर हलो किसको साइरस नामक राजा है जो एक विजाती राजा है उसको परमेशर क्या किये अभीशे किये और उसके हाथ को परमेशर क्या किये पकड़ के रखें ताकि अन्य देश के राजाओं को क्या कर सके अन्य देश के लोगों को क्या कर सके कुचल सके हा न और दरवाजाओं को खोल सके जो की बंद पड़ी थी देखो परमेशर कैसे रस्ताइं खोल रहे हैं इसलिए मेरे बोलने का मतलब कलीसिया के अंदर हम लोग खेती बाड़ी शुरू करके आत्मिक रीती से चल कर परमेशर के वचन के उपर आसराई करके रातना का जीवन काटके आत्मिक उन्नती में अगर आने की कोशिश करेंगे परमेशर हमारे लिए क्या करेंगे शात्रूओं को भी परमेशर चित्तर वितर कर सकते हैं जिलिए यहां पर जो साहिरस नामक राजा है वो एक अनिजाती के राजा है विदेशी राजा है उसको परमेशर क्या किये एक मकसद के लिए इसराईलियों के उधारी के लिए क्या किया अनॉइंट किया अभीशे किया मेरे साथ में हो इसलिए यरम्या के किता 51 के 23 में क्या बता गया जो बबिलोन को परमेशर क्या करेंगे थितर बितर करवाएंगे थितर बितर किया हुआ हुआ करने के लिए परमेशर क्या किये साइरस को परमेशर यूज किये उसके कारण क्या हुआ इस्राइलियों का जो भी जो भी आत्मिक जो भी शारीरी कृती की चीजें थी उन सब कुछ की क्या होने लगी बड़ोत रिवाने की उन्नती होने की अनुबव हुई उसी के साथ साथ आत्मिक जीवन भी उन्नती होना शुरू हुआ हलो इसलिए मेरे बोलने का मतलब यह है हम परमिश्णर के कलीसिय के अंदर है कलीसिय के अंदर होने के कारण हमारे आत्मिक जीवन को हमें उन्नती में लाना जारूरी है जितना अधिक हम आत्मिक रीती से उन्नती पा रहे हैं उसको कभी भी कम होने के लिए नहीं देना चाहिए वो है उद्दाहरन अभी आमोस के किताब पाँचवा द्याए उसका सोला सत्रवा बचन आमोस के किताब पाँचवा द्याए उसका सोला सत्रा इसकारण से नाव का इंफर्मेशन रभू यहुवा यह कहता है हाँ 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 वो मेरे साथ कौन बोल रहा है खुद परमेशर बोल रहे हैं क्यों क्योंकि इसराइलियों को परमेशर क्या किये शत्रों के रहा है शत्रों के हाथ में पेस करने वक्त वो लोग परमेशर को ढूना शुरू किये रोना शुरू किये इसलिए वहाँ पर बताए गया देखो वो लोग परमेशर क्या कह रहे हैं कहां कहां वो लोग रो रहे होंग सड़कों पे फिर सड़कों में खेतों में सत्रवा बचन में देखो मैं तुमारे बीच में से होकर जाओगा हलो परमेशर की उगरता वो इसराईलियों के उपर रहने के कारन वो लो क्या करना शुरू किए परमेशर के निकट रोना शुरू किए परमेशर के निकट दुखित होना शुरू किये उसके कारण क्या हुआ है परमेशर उनके निकट पास्ट करना शुरू किये यहां पर हामोस क्या कर रहा है भविश्यवानी के हिसाब से बता रहा है परमेशर के आत्मा के द्वारा लो पाइस के अंदर हमें कौन चाहिए रोने वाले लोग चाहिए लो किसके लिए रोने किसके लिए रोने वाले इसलिए इस्यों मशी एक बार एक नगर में प्रवेश होते वक्त एक विदवा की एक लोता बेटा की मौत होने के कारण उसको क्या कब्रस्तान की और ले जा रहे थे तो उसकी मा क्या कर रही थी रो रही थी उसकी आसु कोई पोचने वाला ही नहीं था मगर उस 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 नजरिया के सामने इश्यू मशी उपस्तित हुए और उसकी आसू को इश्यू मशी ने देखा अगर इश्यू मशी पास करके जाते हैं तेरी आसू को देखने वाले परमेशर है तेरे आसु को देखना ही नहीं उस आसु को परमेशर क्या कर सकते हैं पोच्छ सकते हैं बंद करवा सकते हैं अलो इसलिए यहां बताये गया वच्छन में देख सकते हैं इसराइली लोग परमेशर के विरुद होने के कारण अभी क्या कर रहे हैं परमेशर को ढूंड रहे हैं परमेशर के निकट रो रहे हैं आसू कब था कि हां जब गलती किया होगा आसू आएगा नंबर टू जब कुछ नस्ट हुआ होगा तब आसू आएगा जब अच्छा होगा आफ़ा आएगा इसलिए लोग को अभी आसू आनी की कारण क्या है इनके जीवन में कुछ नस्ट हो है उसे नश्ट को प्राप्त करने के लिए वो लो क्या कर रहे है आसू बहा रहे है हलो परमेश्वर के निकट आसू बहाने से लाबदाएक है उसमें कोई नश्ट है यह नहीं हुआ है हलो आसू बहाते वक्त बाते काम आती है हाँ यह ना लो इसलिए इसमें की कुरुसार्पित करने के लेकर जाते वक्त बहुत सारे औरत लोग रो रहते तो इसमें क्या कहा मेरे लिए मत रो किसके लिए रो खुद के लिए और अपने बाल बच्चों के लिए अलो मेरे साथ में हो खुद के लिए और अपने बच्चों के लिए क्या करो रो क्राई आज कल यह चीज हम लोग भूल चुके हैं कौन सा रो ना हलो हलो हो मेरे साथ मेरे साथ में हो हमारा आसू क्या कर दिये हम लोग बंद कर दिये हलो हलो मेरे साथ में हो इसलिए यहां पर लोग क्या कर रहे हैं आसू के द्वारा हलो आसू के द्वारा वो लोग क्या करना शुरू किये फरमेश्वर की अन्वेशन करना शुरू किये आसू ही एक ऐसा चीज है जिसमें बोलती कम पानी ज्यादा आकों से पानी ज्यादा निकलने लगता है इसलिए कलीसिया के अंदर रोने वाले लोग जरूरी है देर शुट भी पीपल को शुट भी रेडी टू क्राइ इसलिए आम उसके किताब में देख सकते हैं लोग रो रहे हैं परमेश्वर की आवाज सुनकर रो रहे हैं परमेश्वर की वचन सुनकर क्या कर रहे हैं परमेश्वर की बातें सुनते हैं उनके क्या आने लगता है रोना आना शुरू को है the moment you listen the word of God you start crying रोना आता है कुरू सार्पन के बारे में बोलते हैं तो रोना आना चाहिए रोटी और द्राक्षरस हमारे सामने आते वक्त रोना रोते हैं क्यों? क्योंकि हमारे पुरानी स्तिती हमें यादाने लगती है उस स्तिती से पर्मेशर ने हमें बचाया उस चीज को याद करते वक्त क्यों रोना नहीं आएगा इसलिए बाइबल कहता है रोते रोते जो बीज बोता है वो काड़ते वक्त कैसे काड़ता है हस्ते हस्ते काड़ता है हलो इसलिए हमारे दुखी परिस्तिती में है हमारे जीवन में मन परिवर्तन के स्तिती में आखों से क्या गिरना चाहिए पानी गिरना चाहिए पानी से क्या करना चाहिए सिंचन इसलिए दावुद कहता है मैं अपने खटिये को मैं अपने कत्तकिये को क्या करता हूँ आशू से डुबो देता हूँ क्यों दाउद राजा बनना बड़ी बात नहीं है दाउद राजा बनने से पहले जब जंगल में था तब उसकी स्थिति कैसी थी अकेला था राजा बनने के बाद भी वो अकेला ही था आया ना इसलिए वो अपने खटिये पर रोता था इसलिए मेरे बोलने का मतलब है खेती बाड़ी करने वाले लोगों को एक रोना जरूरी है क्यों आसू जब तक नहीं गिरती क्या नहीं होती अच्छा फल पैदा नहीं होता इसलिए यहां देख सकते हैं आमोस के किताब में लोग रो रहे हैं क्यों परमेशर की आवाद सुनकर आज कितने लोग हैं कलीसिया में वाचन सुनकर रोने वाले आल्टर कॉल के समय रोएंगे वचन बोलते हैं वक्त एक बून आसू नहीं गिरेगा अगर घर के कोई सदसी का मौत हो गया तो बह क्या रोता है रोना ही रोना किसको दिखाने के लिए मालूम नहीं आ इए देखे हो ओ किसी की मौत हो गई तो रोने का उपर रोना तेरी को पर में चट आते वक्त पर मेंश्वर कि वचन की घोशना होते ह्वत नहीं तो पर मेंचर की तानों में मिलिन रोना नहीं खोते वक्त तेरी वो चीज ही आमोस के किताब में बताए गया पाचवाद्या सोला सत्रवा मचन में वो लोग क्या कर रहे हैं मिलकर रो रहे हैं एक साथ मिलकर रो रहे हैं हलो हमारे देश के लिए हमें रोना जरूरी है पाप करने वाले लोगों के लिए हमें रोना जरूरी है कलीसिया के लोगों के लिए रोना जरूरी है कलीसिया के विश्वासियों के लिए रोना जरूरी है कलीसिया के सेवकाई के लिए रोना जरूरी है कलीसिया की सेवकाई के बुनते हैं मगर हस हस के वो लो क्या करते हैं काटते है अभी देखो योवेल के किताब में देखो एक वचन लिखा है योवेल के किताब है पहली अध्याए है कि हाँ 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 दस गया रहा है क्योंकि अल्य नच्च हो गया नया दाख मदल सुख गया तेल भी सुख गया है यह किसाथ लर्जित हो हाँ जब सबनाश्ट हो गया सब रूना दोना अतनिक चीज में कुछ नस्ट होने से पहले रोते नहीं खेती बारी नस्ट होने से रोने के ओपर रोना और देखो इसका बारवामचन अध्याए मनुष्य का हसी मेरे बाइबल में लिका है हुमन जोई है सड्राइड अप उनके आनंद भी क्या हो गए क्यों क्यों जानते हो न उनका जो कुछ भी ता सब नस्ट होना शुरू हो गया तब उनको आसु आया तब यह लोग क्या कर रहें देखो उसका तेरवामचन पिर उसके बाद चौद्वी वचन वाद का जिस है राव चौद्वा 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 वचन पौद्वा चौद्वा का प्रशार करो हाँ वरत देश के सब रहने वालों को भी अपने परमिश्यों यहावां के मवन में इकटा करके उनकी दो हाई दो हालो जब सब नस्टो हो गया सब तब सब लोग क्या करते हैं इकटा होते हैं रोना धोना सब कुछ अरे जब कलीश्या के अंदर है क्यों रोना धोना नहीं है जब आत्मीक तोर में कलीश्या के अंदर है बड़ो तरी पार एक तब रोना दोना निहें जब बहुत सारे लोग खेतिवाड़ी करते हैं, बहुत सारे लोग फर्मिष्वर के निकट हैं, कलीसिया के अंदर, मगर Acting Christians, Acting Christian होने से भी फर्मिष्वर काम करते हैं, वो उसमें काम नहीं करते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, मगर Acting करने से तिरी आत्मी कुन्नती नहीं होती, इसलिए द जिले मेरे बोलने का मतलब है कलीसिय के अंदर हम खेती बाड़ी कर रहे हैं तो हमें उपवास करना जरूरी है रोना जरूरी है मिलकर क्या करना चाहिए परमेशर की वचन ध्यान करना जरूरी है परमेशर के मंदिर में आना जरूरी है ये नास नस्त होते वक्त आने वाला हिस आया ना बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है बच्चों का टेंथ क्लास का एक्जाम होगा तो फुल फास्टीं बच्चा रोगी बन गया फुल फास्टीं अरे बच्चा आत्मिक रीती से बढ़ रहा है क्या अब बच्चा बफ्तिस्मा पाने के लिए तैयार नहीं हुआ है बच्चा मनफिराव के साथ पर्मेशर के निकट नहीं आया है उसके लिए कितने लोग रोने वाले यह कभी सुने हो कोई भी विश्वासी बोलने कर रहा हूं कि मैरा बच्चा पर्मेशर के निकट आया नहीं है मैं इसलिए उपववास हूँ आप आप लोग भी मेरे लिए उप्वास के साथ प्रार्तना कीजिए कोई बोलता है supplements कोई नही नहीं Id par मेरा पती आया नहीं है इसलिए प्रारत्ना कीजिए मेरा बेटा आया नहीं और तेरा काम क्या है के अलो इसलिए मेरे बोलने का मतलब फास्टिंग प्रेयर रोना प्रमेश्वर की सेवकाई करने वाले प्रमेश्वर की कलीसिया के सादस्य प्रमेश्वर के खेत में काम करने वाले उनको वो एक अभ्यास होना चाहिए इट शुड़ बी एक कस्चम अभ्यास अभ्यास मतलब समझते हो रेगुलर वाला हिस्सा है उस हिस्से को कोई बोलने की जवरत नहीं है उस चीज़ को योयल बता रहा है तुम्हारा जीवन में नास नस्ट आते हैं वक्त सब आक्टिंग निकाल देते हो No, परमिशर की निकट आउर काम नहीं करता, परमिशर असलिए चाहने वाले हैं, चलिए मेरे बोलने का मतलब कलीसिया को खेती बाडी कहते है, खेती बाडी में करने वाले लोग, खेती में योग्यिदान पाये हुए लोगों को क्या करना चाहिए? एनी टाइम डिक्लारेशन ऑफ फास्ट उनके जीवन में उपवास एक अनुभव होना चाहिए कलीशियक का मिलाव प्रोक्लेमेशन ऑफ असंबली कलीशियक को क्या करना चाहिए महिने में एक बार सब नौकरी वकरी छोड़कर तीन दिन आके बैठना है जरूरी है महिने में एक तीन दिन साल में तीन दिन नहीं तो मंतली वन्स एसंबली वन कराना जरूरी है और मिलकर क्या करना चाहिए प्रार्थना उपवास रोना धोना और परमेश्वर के निकट विलाप करना इसलिए मेरे बोलने का मतलब कलीश्या के अंदर ये चाहिए उसके तेरवे वचन तेरवा वचन में बताए गया गया याजक क्या पहने है हलो साक्लोट मतलब जो बोरी बोरी केते हैं ना सैक चावल जिसमें रखते हैं उसको बोरी बोलते हैं ना वो पह अरे याजक का वस्तर कैसा वस्तर परमेश्वर बताए जाते हो ना वह वस्तर का खरीदरी कम से कम चार करोड रुपया है चार करोड से दस करोड तक है वह वस्तर का कीमत वह निकाल कर वह निकाल कर साक कुलोट पहन सकते हैं क्या हलो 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 पहनेंगे क्या जवाब मुझे चाहिए यह नहीं पहनेंगे क्यूंकि सैक रोट क्या है बोरी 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 जो चीज है वह घर में लाटते हैं सब सुत्रा जगां में रखते हैं का की पेख देते हैं वो बोरी के अंदर क्या होते है कीडो मकोडे गंदगी पानी की नमी सब कुछ रहता है अगर एक व्यक्ति बोरी पेहन लेता तो क्या होने लगता है हाँ गंदगी तो होगा होगा दुर्गंद फिर इचिंग होगा इचिंग खुजली खुजली करते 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 रोने रोख सकते हैं उसका वारती यह है कि क्या करो तेरी 39 रेनियों को छोड़ कर तू नीचे आँ कम डाउन है वेलो उसके बात क्या करना है क्या कर रहा है तुमारा मिनिस्टर्स अज़ो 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 कब अधि दिन रातों में क्या पहनो साखलोथ लो नहीं जब नाश्टू होगा फॉर एक्जांबल बिजनस है बिजनस डूब गया तो कोई कोई सी को भी बोलने वाला है जरूरत नहीं आया ना और एक्जांबल सोच लो अंबानी कोई बीरा पूरा बिजनस डूब गया जो सूट बूट पहन के घूम रहा था वो कल से क्या पहन के घूमेगा नॉर्मल ड्रस पहन के घूमेगा हो या ना हाँ या ना आजकल भी लोगों का ड्रसिंग सेंस देखो कलीशिया के लोगों का ड्रसिंग सेंस ओ सूट बूट सब कुछ है कुछ नस्ट वस्ट हो गया ना तब का क्या कौन से पहनेंगे वैसा स्थिती है किस लोग की जोईल के समाने में लोगों का इलो इसलिए मेरे बोले का मतलब है परमेशर के कलीशिया के लोग परिस्थिती आते वक्त बदलने का हिसा नहीं हर दम एक जैसा होना चाहिए परिस्थिती में बदलने वाला कौन है एक जानवार रहे परिस्थितियों में बदलने वाला है गिर्गिट उदर गया तो उसके जैसा इधर गया तो इसके जैसा यहां आया तो यहां के जैसा वहां गया तो वहां के जैसा गिर्गिट मत बनो तेरी आक्टिंग परमेश्वर के निकट काम नहीं आएगा कलीसिया एक सिनिमा थेटर नहीं है, आक्टिंग कलब नहीं है सब का मन एक जैसा होना चाहिए, सब के अंदर क्या प्रार्थना का विशा एक होना चाहिए सबके अंदर रोने का तत्तु होना चाहिए सबके अंदर परमेशर के वचन की आस्राइ होना जरूरी है सबके अंदर परमेशर के लिए क्या करना काम करने का मतसद रहना चाहिए सबके अंदर मिलनाता की जरूरत होनी चाहिए सब के अंदर क्या करना चाहिए आत्मा की जरूरत होनी चाहिए सब के अंदर वचन की पूर्णता होना जरूरी है तो ही क्या हो सकता है खेती बड़ी परफेक्टली हो सकता है कलीस या परफेक्टली रन हो सकता है अब मातिली के सुसामाचार 21 अध्याई को आते हैं वहां पर देख सकते हैं एक खेती वड़ी करने वाला वेक्ति के बारे में बताए गया इक इस वाध्याई उसका थे थर्टी थ्री एक और तुस्तान सुनो एक ग्रास्वामी सुटार जिसने दाफ की बाड़ी लगाई ध्यक्तार गया किशान को क्या खरके गया ऑट ठेका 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 मतलब और आपकाट देखे चले गया तेरे को भी परमेश्वर कॉंट्रेक्ट देखे चले बेटिए को फारे नर्हें को देखे चले गया हलो, वो कॉन्ट्राइक्ट तेरे हाथ में है, ये उदाहरन कौन बोल रहा है, इस्यूमसी बोल रहे है, एक व्यक्ती, क्या किया, एक खेत लगाया, और उसको क्या किया फेंसिंग बांद के रखा और क्या किया खेती डाल दिया डालने के बार जो भी फल मिलता है उस फल को क्या करके पीस पीस कर निकालने के लिए वाइन प्रस भी बनाया और क्या क्या वाच टावर भी बनाया उसके बाद किसके हाथ में दे दिया हलो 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 मेरे साथ में हो सब कुछ बनाने के बाद ही कॉंट्रैक्टर के हाथ में दे दिया गया अब ये कॉंट्रैक्टर क्या किया जब फल का समय निकलता आया तो उसमें अपने दासों को उसका फल लेने के लिए किसानों के पास बेजा दासों को पकड़के प्रेजलोड प्रेजलोड यहां पर प्रेजलोड बोलना है फल के समय आते वक्त मालिक ने क्या किया लोग भेजा क्या किया वही आज कलीशिय के अंदर होता है कॉंट्रक्ट लेने वाले लोग क्या कर रहे हैं अग्या पूले नहीं फल के समय क्या कर रहे हैं अग्या क्या कर रहे है कि ओड़क्टर के हाथ से पल लेने के लिए मालिक ने लोगों को बेजा तो माले मालिक के लोगों को क्या किया कॉंट्राक्टर ने प्रेश लोड यहां पर बोलना है खेती किसका है मालिक का है वहां पर मालिक कौन है परमेश्वर है इसु मशी है इस दर्धती पर उतर क्यों आए ताकि हमें क्या देने के लिए कलीश्या देने के लिए परमेश्वर का वचन देने के लिए पवितरात्मा हमें देने के लिए स्वर्गिया परिचय हमें देने के लिए कलीश्या के अंदर हमें योगिदान देने के लिए उसके बाद कलीश्या को परमेश्वर ने हमें हमारे हाथ में सोप दिया कॉंट्रेक्ट देके बोला मैं जा रहा हूँ वापस आओंगा और कलीसिया क्या होना शुरू किया बड़ोत्री पाना शुरू किया कलीसिया के अंदर लाब आना शुरू किया आत्माएं आना शुरू किया पैसे संपती सब कुछ आना शुरू किया तब कॉंट्रेक्टर का क् बदलिए कौल बदलिए काम सेवकाई बदल गया है तो एस एन आज करह को रहा है नो में क्लीच किसकी है फरमेशर की अब लोग क्या बोलते हैं के क्लीच किसकी है मेरी चिर मैंने का में किया क्लीच किसकता है अन्य में डाओ है कलीशय के शुरुत दोर में जब एक भी विश्वासी नहीं था तब कलीशय किसकी थी jeden है जब कलीशय में 10 या गया जब कलीशय के अंदर फल बढ़ने लगे जब कलीशय के engraバा त्वा की उन्नती होना शूरुए जब कि क्राउड पचास हजार साथ हजार एक लाग दो लाग दो करोड तीन करोड पाच करोड तब कर वो ओंडरेक्टर क्या मोलता है माई चर्च लो समझ में आ रहा है यह है परिवर्तन लोगों की अंदर का परिवर्तन ऐसा है इसलिए परमेशर बोल रहे हैं क्या कलीसिया किसकी है परमेशर की है फल किसके है परमेशर की है हमें परमेशर कॉंट्राक्ट देके गए हैं पवित्रात्मा हमें देकर गए हैं वचना में देके गए हैं क्लीषय के बड़तरी करने वाला वेटिप्रमेशर कुद है क्लीषय के अंदर आत्मा को लाने वाला वेटिप्रमेशर कुद है हमारा काम क्या है we are just contractor कॉंट्राक्टर का क्या काम क्या है समय के हिसाब से जितना समय दिया गया है उतने समय के अंदर अपना कॉंट्राक्ट को फुली प्रमेशर के सामने ओपन कर सकता है आज के कॉंट्राक्टर मृज बनाते हैं कितना दिन टिकता है किसी को मालूम नहीं आज कल के कॉंट्राक्ट के हाथ में कलीसिया दिया गया कितना दिन रुखेगा हमें 152 अगर कली siya का है पर attempt हमें दिया है उस कोंट्राक्ट को हमें क्या क्रना चाहिए अच्छी तरीके से भालपूर्ण करके हासिल किसको दे देना चाहिए परमेश्वर के हाथ में देना चाहिए कॉंट्रेक्ट का मालिक परमेश्वर है कॉंट्रेक्ट के योगेदान परमेश्वर है कॉंट्रेक्ट परमेश्वर ने हमें दिया है उस कॉंट्रेक्ट को हमें क्या करना चाहिए अच्छी तरीके से क्या करना चाहिए उसकी क्या करना चाहिए सफली कृत करके उसको आगे की और लेके आना चाहिए फल पूर नवस्ता में लेके आना चाहिए इसलिए एक परमिश्वर के दास को जिनकी कलीसिया में विश्वासी कम से कम चार लाग पांच लाग विश्वासी है उस पास्तर साब से परमेश्वर के आत्मा ने बात किया कि बोला कि तेरी कलीश्या में पांच से अधिक विश्वासी कभी स्वर्ग नहीं जाएंगे पास्तर जी उस दिन से उपवाश शुरू हो गए और परमेश्वर के निकट है एक कॉंट्राक्ट रखा बोला परमेश्वर जैसे तू बोलेगा वैसा मैं कलीश्या को चलाओंगा तेरी आत्मा की शक्ती को मैं क्या करूँगा बसीबूत हूँगा तेरी आत्मा जो बोलती है उसके हिसाब से मैं कलीश्या को चलाओंगा मुझ उस खेत का कौन्ट्राक्ट परमेशर तुझे और मुझे दिये हैं उस खेत में हमें क्या करना चाहिए प्लांटेशन को उगवाना का जरूरत है प्लांटेशन को क्या करना चाहिए पानी देने की जरूरत है उस प्लांटेशन को क्या करना चाहिए हमारे आसू देना जरूरी है हमारा प्रार्थना जरूरी है हमारा उपवास जरूरी है हमारी मिलनता जरूरी है हमारी सौभाग्यता जरूरी है हमारी मुझ से निकली हुए वचने जरूरी है हमारी कामकाजे उस कलीसिया के अंदर जरूरी है तो कि उस कलीसिया के अंदर फल प करता हूं परमेशर फलपूर्णता आते वक्त मैं अपना रूप नहीं दिखाऊंगा तेरी रूप को मैं दिखाऊंगा परमेशर आज परमेशर के सनेदी में सवर्मन करते हैं स्वर्गी पिता परमेशर आज तेरे सनेदी में परमेशर परमेशर के वचन के साथ मिलकर आते है परमेशर आज कलीसिया के बारे में बहुत कुछ हमने सीखा परमेशर बहुत कुछ जानकारी हमें मिली परमेशर उन सब हिस्साओं में परमेशर खेती बाड़ी के बारे में बहुत कुछ हमने सुना बहुत सारे लोग अपने फाइदे के लिए खेती बाड़ी को उप्योग कर जीए बोल के प्रारतना करता हूं परमिशर वच्णों से परमिशर आपने हमसे बात किया इसलिए धन्यवाद आदर और माईमा सब कुछ आपके हाथ में हम सोबते हैं इस्यू के नाम में मागते हैं आमें